Hello, welcome to my YouTube channel Extreme Ritik. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आप Zerodha Kite Me Option Trading आप कैसे करेंगे। ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप लोग trading सीखना चाहते हैं, trading से पैसे कमाना चाहते हैं, तो आप हमारा ये व्हाट्सअप चैनल फॉलो कर सकते हैं। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। ठीक है, अब हम सिंपल काइट को ओपन करेंगे और अभी तक आपने अकाउंट ओपन नहीं किया होगा Zerodha Kite में तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। और अगर आप लोग हमारे लिंक का यूज़ करेंगे तो आपको काफ़ी अच्छा बोनस भी देखने को मिलेगा। तो डिस्क्रिप्शन पे लिंक है, आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अब यहाँ पे काफ़ी लोगों का ये कहना है कि हम यहाँ पे ऑप्शन trading कैसे करेंगे। ठीक है, तो जैसे कि मैं ऑप्शन trading करना चाहता हूँ निफ्टी बैंक में, तो यहीं पे वॉच लिस्ट में मैंने ऐड कर लिया है निफ्टी बैंक, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा। ठीक है, निफ्टी बैंक के अंदर क्या क्या कंपनीज आती है वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है, अब निफ्टी बैंक में मैं क्लिक करूँगा, इसका मैं चार्ट देख लेता हूँ कि अभी मुझे चार्ट में लग रहा है कि मार्केट ऊपर की ओर जाएगा। ठीक है, तो सिंपल मैं निफ्टी बैंक पे क्लिक किया, अब थोड़ा स्क्रॉल डाउन करूँगा और यहाँ पे मैं ऑप्शन चैन पे क्लिक करता हूँ। ऑप्शन चैन पे क्लिक करने के बाद राइट साइड में मुझे पुट के ऑप्शन मिलेंगे और लेफ्ट साइड में मुझे कॉल के ऑप्शन मिलेंगे। पुट मैं तब बाय करूँगा जब मार्केट नीचे जाए, तब मेरा पुट बढ़ेगा। कॉल मैं तब बाय करूँगा जब मार्केट ऊपर जाए। ओके, और ऑप्शन सेलिंग के बारे में बताऊं तो कॉल आप लोग अगर आप सेलिंग कर रहे हैं, ठीक है, शॉर्ट कर रहे हैं आप लोग, तो कॉल आप तब शॉर्ट करेंगे जब मार्केट नीचे जाए और पुट आप लोग तब शॉर्ट करेंगे जब मार्केट ऊपर जाए। ठीक है, तो इस तरीके से आप लोग समझे। अब यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं, जैसे कि मैंने आइडेंटिफाई किया कि भाई मार्केट ऊपर जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे मैं देख लेता हूँ इन द मनी में कोई ऑप्शन लाइक पचास हज़ार नौ सौ का जो कॉल का ऑप्शन है। ओके, कॉल ऑप्शन में मैं देख लेता हूँ इक्यावन हज़ार तीन सौ का जो कॉल ऑप्शन है, ठीक है, वो मैंने देख लिया। अब मैं यहाँ पे सर्च पे क्लिक करूँगा, इक्यावन हज़ार तीन सौ कॉल ऑप्शन, इसको मैंने N F O bank Nifty का है ये, तो मैंने इसको ऐड कर लिया। ठीक है, कहाँ पे ऐड हुआ भाई, सबसे नीचे में आ गया ये। इसका प्राइस चल रहा है छः सौ इकतीस रुपये। ठीक है, अब मैं इसके चार्ट पे जाता हूँ, इसके एक्सपायरी भी मैं देख लेता हूँ कि इसके एक्सपायरी है, जो मेरी एक्सपायरी है मेन, उसी एक्सपायरी में रहना चाहिए। ओके, एक्सपायरी दस तीस की एक्सपायरी है इसकी। ओके, सो ये काफ़ी मतलब पुराना वाला है क्या? सो एक्सपायरी मुझे ट्वेंटी थ्री अक्टूबर, अभी जो नेक्स्ट एक्सपायरी है उसका मुझे लेना है। ओके, तो मैं फिफ्टी वन थ्री हंड्रेड और यहाँ पे अक्टूबर सिक्स अक्टूबर वीकली, ओके सो यहाँ पे मैं वीकली कर लेता हूँ इसे, ठीक है, ये है वो, इसको मैं वॉच लिस्ट कर लेता हूँ। अब देखिए यहाँ पे मैंने इसको वॉच लिस्ट कर लिया है। अब मैं इसके इंफॉर्मेशन पे जाता हूँ तो इन्हें लो लगाया आज का 333 का और हाई लगाया है 880 रुपये का। ओके, ऑलमोस्ट 880 रुपये का। तो यहाँ पे मेरा प्रेडिक्शन ये है कि भाई मैं सोच रहा हूँ कि मैं इसको बाय करूँ, क्योंकि मैं प्रेडिक्ट ये कर पा रहा हूँ कि मार्केट में बाइंग आ सकती है। तो मैं बाय पे क्लिक करूँगा। एक लॉट में होते हैं 15 क्वांटिटी बैंक निफ्टी में, तो मैं सोच रहा हूँ यहाँ पे 100 क्वांटिटी बाय करूँ, मतलब 6 लॉट, ठीक है। प्राइस में क्या रखूँगा मैं उसका, मैं उसका प्राइस रखूँगा जो अभी मार्केट प्राइस चल रहा है उस पर मैं बान, बा, मतलब रख लेता हूँ इसे, और मैं इसे इंट्राडे करना चाहता हूँ, ठीक है। इंट्राडे मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे अगर मुझे स्टॉप लॉस लगाना रहेगा, लगाना रहेगा तो मैं स्टॉप लॉस लगा सकता हूँ। एडवांस में मैं जाता हूँ यहाँ पे तो मैं और भी जैसे कि वैलिडिटी वगैरह मुझे चाहिए, डिस्क्लोज क्वांटिटी करना है, मतलब टारगेट वगैरह लगाना है, तो वो मैं कर सकता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसको रेगुलर में ख़रीदना चाहता हूँ, ठीक है, 100 क्वांटिटी मार्केट प्राइस में मैं ख़रीदना चाहता हूँ, इंट्राडे में करना चाहता हूँ, स्वाइप टू बाय पे मैं क्लिक करूँगा और यहाँ पे जो मेरा ये ऑप्शन रहेगा वो बाय हो जाएगा, ठीक है। अभी आप ये देखना कि आज के डेट में मैं ये वीडियो को बना रहा हूँ, 17 अक्टूबर की बात है, चौदह बज के सैंतीस मिनट पे मैं ये ट्रेड ले रहा हूँ, लूँगा लूँगा और ये ट्रेड मैं आपको प्रोवाइड करूँगा अपने व्हाट्सअप चैनल पे भी। तो देखिएगा कि इस ट्रेड का रिजल्ट क्या होता है, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग ऑप्शन trading कर सकते हैं ज़ीरोधा में। एंड uh, सीखने के लिए आप हमारा व्हाट्सअप चैनल फॉलो कर सकते हैं। एंड टॉपिक इज कवर. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।